विषर्ण गर्मी को लेक्ते होए मुख पक्षियों के लिए सकोरे वित्रन का कारी किलम गर्णपति विकास समीटी ने रखा और निचूर की सकोरे वित्रन कीए सामाजिक सांसकर्तिक शेत्र में अग्रणी रहने वाली गणपती विकास समीती नीमस दुआरा निरंतर जनहित्वा शेत्र की उन्नती के लिए कारी किया जा रहा है वही जीवदया परमोध्रम के उद्देश के साथ गर्मी के इस मोसम में पक्षियों के हित को ध्यान में रखते हुए मुख पक्षियों को दाना पानी आसानी से उपलब्द हो सके इसके लिए गणपती विकास समीती दुआरा क्लासिक क्राउन कोलोनी के पास इस्थीत नवनिर्मीत गणेश गार्डन गणपती नगर में रहतकाल के समय आमजन को नीशुलक मिट्टी के बने सकुरों का वित्रण किया इसके साथ ही पक्षियों को खाने हेतु जुआर बाजरा वा मिक्कामिक से दाने भी वित्रण किये गए गुरुआर को करीब 150 पानी के सकुरों का वित्रण हुआ इस मोखे पर गणपती विकास समीती अध्यक्ष एड्वोकेट कृष्णिपाल सिंग जाला, कृष्णिकान बेरागी वेभुवेद मनीश चानना, मदलान शर्मा, शाम केमलिया, प्रसन्न सिंग परमार, राजेस सालवी, मनोज भार्दुआज, नोनु शर्मा, अमिस सोनी, पिंकेश, शेटिया, मुवारिक खान सहीत, अन्य लोग मोजूद रहे। गणपती विकास समीती के सदस्यों ने बताया कि कल शुकृवार 8 अप्रेल को शाम साले 4 बजे से साले 5 बजे तक क्लासिक क्राउन कोलोनी के पास इस्थित, नव निर्मित गणपती नगर में जल्दी आई और गणपती विशेख जान रखते हुए है, हमाय गणपती विकास समयती के जो एक्टिव सदस्यों है, अधनी बेराजी जी, अधनी मनी जी, साणना जी, वेभो जी एवं पंडेज जी, तथा मार शर्मा जी, सबने मिलके एक सयोग, सभी के और से इन्हों ने प्रस्ताव रखा और सभी ने इस प्रस्ताव को बड़ा महत्व दिया और उसी आधार पर जो है, आज सपुरा वितरन कारिक्रम उर्खा गया है, ताकि कोई भी पशू पक्षी जो है इस धूप में इस भ़ी गर्मी में प्यासा न रहे और प्यास के वज़े से उसकी जान जाए उसके लिए विशेष्ट होते हैं जो हम आगे चलकर इसका क्या न करेंगे